हेलो एवरीवन, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है format of cash flow statement. तो Cash flow statement के टू फॉर्मेट्स हैं, जिसको एक को डायरेक्ट मेथड से करना है, एक को indirect Method से करना है। तो ये हमारा Cash flow statement हमारा चैप्टर है अकाउंट का, प्लस टू क्लास का। तो उसके अंदर हम आपको समझा रहे हैं आज डायरेक्ट मेथड और उसके बाद फिर indirect Method. तो आप ये समझ लीजिए कि कोई सा भी मेथड हो उस Cash flow statement का, उसको तीन एक्टिविटी में बांटा गया है। एक है cash flow from operating activity, cash flow from investing activity और एक है cash flow from financing activity. तो अब हमें ये समझना है कि किस एक्टिविटी में क्या-क्या चीज़ आती है। अगर हमें इस बात का पता होगा भाई इस, इस एक्टिविटी में ये आएगा तो फिर हमें आसानी रहेगी न्यूमेरिकल्स को कवर करने में। तो cash flow from operating activity करेंगे हम डायरेक्ट मेथड से। तो कैश रिसीप्ट्स फ्रॉम कस्टमर आएगा, कैश पेड टू सप्लायर या एम्प्लॉयज़ आएगा, और ध्यान रहे cash paid, cash receipt from customer है जो ऐड होगा, इस डॉट डॉट का मतलब है प्लस वाले आइटम, और ये ब्रैकेट बनने का मतलब है माइनस का आइटम, मतलब माइनस होने वाला आइटम है ये, नेगेटिव आइटम। तो कैश पेड टू सप्लायर है वो माइनस हो जाएगा, और इन दोनों को प्लस माइनस करके जो निकलेगा उसको बोलेंगे cash generated from operating activity. जो भी आई आपकी उसके अंदर आप लेस करेंगे इनकम टैक्स पेड। फिर आप कहोगे जी कहाँ लिख रहा है लेस, यहाँ नहीं लिखा हुआ है, ये ब्रैकेट में जो लगा हुआ है इसका मतलब माइनस हो रहा है। ये माइनस होने के बाद cash flow before extra ordinary item जो भी प्लस माइनस होने वाले हैं वो, तो इसको जो भी करके निकलेगा उसको बोलेंगे net cash from operating activity. पर अगर आपका आंसर माइनस में निकलता है तो इसको ऐसे बोल देंगे net cash used in operating activity. तो माइनस में आंसर आएगा तो यूज्ड इन लिखेंगे, प्लस में आंसर आएगा तो कैश फ्लो फ्रॉम, फ्रॉम लिखेंगे मतलब, ठीक है। तो इस तरह हमारी फर्स्ट एक्टिविटी डायरेक्ट मेथड से कंप्लीट हुई। और उसके बाद जो सेकंड एक्टिविटी है वो है हमारी बी, मतलब cash flow from investing activity. जो इसमें है वही हमारे indirect Method के अंदर भी एक्टिविटी सेम रहेगी दोनों मेथडों में। तो यहाँ पे यहाँ से करने का मतलब है वहाँ से भी कवर करना। तो मैं इसको करने से पहले आपको बता दूँ, कोई भी आपकी असेट्स है जो फिक्स्ड, उसको परचेज और सेल के बारे में इसमें बात होएगी, और जो आप एक्सपेंसेस रिसीव करेंगे उसके बारे में बात होएगी, और कोई बात इसमें नहीं होएगी। तो पढ़ते हैं, proceeds from sale of tangible fixed assets. Proceeds plus होएंगे, ध्यान रखना, क्योंकि सेल करने से क्या हो रहा है, कैश इनफ्लो हो रहा है ना, आ रहा है, तो प्लस होएगा। Proceeds from sale of intangible fixed assets and like goodwill, ठीक है ना। तो टेंजिबल हो या इंटेंजिबल हो उनको ऐड करेंगे अगर हम प्रोसेड्स फ्रॉम सेल, सेल कर रहे हैं तो। Proceeds from sale of non current investment, ये भी एक असेट्स है, इसको भी ऐड करेंगे। इंटरेस्ट एंड डिविडेंड रिसीव्ड, ये भी कैश इनफ्लो हो रहा है, ऐड करेंगे। रेंट रिसीव्ड इनफ्लो हो रहा है, ऐड करेंगे। Purchase of tangible fixed assets, purchase करने से कैश आउटफ्लो होता है, उसको लेस करेंगे। Purchase of intangible fixed assets like goodwill, तो उससे आउटफ्लो हो रहा है कैश, उसको भी लेस करेंगे। और इसी तरह purchase of non current investment, इससे भी कैश आउटफ्लो हो रहा है, उसको भी माइनस करेंगे। और इन सब का जो प्लस माइनस होगा वो क्या बनेगा हमारा net cash flow from investing activity. और अगर माइनस में आंसर आएगा तो क्या बोलेंगे, यूज्ड इन लगा देंगे, net cash used in investing activity. उसके बाद ये हो गई हमारी सेकंड एक्टिविटी कंप्लीट। फिर है cash flow from financing activity. ये डायरेक्ट मेथड में वही है जो इनडायरेक्ट मेथड में, तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा कि आप इनडायरेक्ट और डायरेक्ट दोनों की एक्टिविटी एक साथ ही रिवाइज कर लेंगे। सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी दोनों ही मेथड्स में इनडायरेक्ट और डायरेक्ट में डिफरेंट है, अदरवाइज निचली दो ए बी और सी एक्टिविटी सेम है दोनों में। तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी को करने से पहले मैं आपको बता दूं, इसके अंदर फाइनेंस मतलब रुपए पैसे से संबंधित, जैसे कि शेयर हो गए, डिबेंचर हो गए, तो उनको परचेज़ करना, उनको सेल मतलब पेमेंट करना, उनको इशू करना, और लोन वगैरह हो गया, लॉन्ग टर्म लोन वगैरह, और पेड हो गया जैसे dividend paid, rent paid, interest paid, तो वो ही इनके अंदर आएंगे और कोई इसके अंदर आइटम नहीं आएंगे। ये तो मैंने वैसे ही बताया आपको, अब इसमें से भी पढ़ लेते हैं हम परफॉर्मा में से। परफॉर्मा कहता है proceeds from issue of share and debenture. भाई इशू करेंगे हम शेयर या डिबेंचर्स को तो कैश इनफ्लो होगा, क्योंकि शेयरों को इशू करने से पैसा आएगा ना कंपनी के पास। Proceeds from other long term borrowing, तो कैश आया। Proceeds from short term borrowing, increase in the balance of bank, balance of bank overdraft and cash credit, तो इंक्रीज मतलब आ रहा है तो बढ़ रहा है, डिक्रीज है तो माइनस में आएगा, क्योंकि ब्रैकेट का मतलब नेगेटिव होता है, जब आउटफ्लो होगा तो नेगेटिव होगा। Payment of interim dividend, payment करेंगे तो कैश आउटफ्लो होगा, माइनस में होगा। Payment of proceed dividend of previous year का माइनस होगा। Long term borrowing, short term interest paid करना इनका तो वो भी माइनस होगा क्योंकि कैश आउटफ्लो हो रहा है। इंटरेस्ट पेड करना आपको बैंक ओवरड्राफ्ट पर कैश क्रेडिट पे तो कैश आउटफ्लो हो रहा है, माइनस होगा। रिपेमेंट करनी है लोन की तो पेमेंट पैसा जा रहा है, माइनस होगा। रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर या प्रेफरेंस शेयर, इनके पैसे वापस करने हैं आपको तो कैश आउटफ्लो हो रहा है मतलब जा रहा है तो माइनस होगा। तो इन सभी एक्टिविटी का जो टोटल होगा उसको बोलेंगे net cash from financing activity, अगर आपका आंसर प्लस में आता है। और अगर आपका आंसर माइनस में आता है तो यूज्ड इन यूज लगाएंगे, मतलब कैसे, net cash used in financing activity. तो इस तरह आपने तीनों एक्टिविटी निकाल ली है और तीनों एक्टिविटी का जो टोटल होगा सेकंड कॉलम में। डबल डबल कॉलम किस लिए बनाए गए हैं इसका भी आपको पता होना चाहिए। हैं तो दोनों ही कॉलम अमाउंट्स के, फर्स्ट कॉलम के अंदर तो सभी एक्टिविटीज़ में जो अमाउंट डलते हैं उनका टोटल होने के बाद जो टोटल एक एक्टिविटी का आएगा वो अलग से यहाँ पे शो कर देंगे, फिर सेकंड एक्टिविटी का टोटल उसको अलग से यहाँ शो कर देंगे। तो उन तीनों ही टोटल्स का जो टोटल आएगा वो हमारा आंसर होगा। बट आंसर वेरीफाई करने का तरीका भी इसने हमें बता रखा है कि कैसे करेंगे। नेट इंक्रीज या डिक्रीज, मतलब जो हमारा आंसर प्लस में आएगा तो इंक्रीज, माइनस में आएगा तो decrease. In cash and cash equivalent A B C तीनों एक्टिविटी को प्लस करके यहाँ लिख देंगे। तो ये तो था आपको डायरेक्ट तीनों का आंसर आ गया जोड़ करके। फिर अगर आपको बिना कुछ करे पता लगाना है भाई आपका आंसर ठीक है या गलत है, तो आप क्या करेंगे, जो आपका कैश हो गया, बैंक हो गया, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट हो गया, इन तीनों का जो टोटल है बिगिनिंग का और एंडिंग का, जो उनका अंतर होगा और इन तीनों एक्टिविटी का टोटल होगा वो एक जैसा होगा, तो आपको पता लग जाएगा भाई हमारा आंसर ठीक है। बिना क्वेश्चन को कंप्लीट करे भी आप पता लगा सकते हैं आंसर क्या आएगा। बाकी एंड कैसे करना है, इंक्रीज या डिक्रीज लिख दिया आपने ए बी सी तीनों एक्टिविटी का टोटल, फिर ऐड करेंगे cash and cash equivalent in the beginning of the year. अब कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में क्या क्या शामिल है, कैश है, बैंक है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, इस तरह के आइटम इसमें शामिल हैं, उसको यहाँ लिख देंगे। और फिर यहाँ पे डबल लाइन से इसको क्लोज करेंगे, यहाँ लिखेंगे cash and cash equivalent at the end of the year. तो यहाँ इसी तरह इसने एंड करके दिखाया। जब न्यूमेरिकल लेंगे तो और आपको बेस्ट तरीके से आ जाएगा, बट अभी परफॉर्मा था जो कि आपको समझ आ गया है। उसके बाद आएगा आपका indirect Method. तो indirect Method के अंदर भी आपको उसी तरह चलना है। जो दो एक्टिविटी थी आपकी इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग, वो तो वही है, डी एंड जैसे कि हमने क्वेश्चन का वो भी वही है, बट बस स्टार्टिंग की जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है वो थोड़ा चेंज है, उसके बारे में हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो कैसे करेंगे, और indirect Method के अंदर cash flow from operating activity को यहाँ लिखेंगे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो इसको भी बनाना पड़ता है भाई, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स कैसे बनता है वो नोट नंबर वन पढ़ाएँगे आपको। फिर उसके बाद एडजस्टमेंट क्या क्या करेंगे, नन कैश और नन ऑपरेटिंग आइटम्स की। तो जैसे कि ऐड करेंगे डेप्रिसिएशन, ऐड करेंगे preliminary expenses, discount on issue of debenture written off, goodwill written off, patent written off, trademarks written off, interest paid on short term long term borrowings, interest paid on bank overdraft credit, loss on sale of fixed assets, increase in provision for doubtful debts. इन सभी चीज़ों को हम ऐड करेंगे, ठीक है ना। ऐड उसको करना जिससे कैश, ये कैश से रिलेटेड नहीं है, ये ध्यान रखना आइटम। और जो हमारे लिए एक्सपेंसिव टाइप की हैं उनको ऐड करेंगे, जो इनकम टाइप है उनको लेस करेंगे, अपोजिट करना हमें, ठीक, क्योंकि नेट प्रॉफिट पे पहुंचना है ना हमें। तो नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, इसके अंदर खर्चे आ, क्या हुए थे पहले लेस हो चुके थे, अब वापस ऐड करने हैं, जो ऐड हो चुकी थी इनकम वो लेस करनी है। तो ये करने के बाद ही नेट प्रॉफिट पता लगेगा हमारा बिफोर वाला। तो ये इन, इनकम में शामिल है, जैसे कि इंटरेस्ट इनकम होगी, डिविडेंड इनकम होगी, रेंट वाली इनकम होगी, गेन हो गया, सेल ऑफ फिक्स्ड असेट्स को करके decrease in provision for doubtful debts हो गया। तो ये माइनस होने के बाद तो जो आपका निकला उसको बोलते हैं operating profit before working capital changes. इसके अंदर फिर हम करंट असेट्स और करंट लायबिलिटी का इंक्रीज और डिक्रीज करके लिखेंगे। अब ध्यान रखेंगे, अगर असेट्स बढ़ेगी तो फ़ायदा है तो लेस करेंगे, असेट्स, करंट असेट्स घटेगी तो नुकसान है तो ऐड करेंगे। तो ध्यान रखना है, जो लॉस होगा तो ऐड करना है और जो प्रॉफिट होगा तो लेस करना है। अपोजिट कंडीशन शो करके चलना, जैसे कि यहाँ चल रहे थे आप, ठीक है। जैसे यहाँ लिख रहे हैं डिक्रीज इन करंट असेट्स, तो क्या हो रहा है, ये लॉस हो रहा है पर ऐड होएगा। इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी क्या है, ये लॉस है ना, ऐड करेंगे। इंक्रीज इन करंट असेट्स फ़ायदा हो रहा है ना, तो लेस करेंगे। इसी तरह decrease in current liability profit है, फ़ायदा है तो लेस करेंगे। तो इस तरह से ये करना आपको है। ये करने के बाद क्या निकल के आएगा आपका, सभी का टोटल को हम बोलेंगे कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। इसके अंदर लेस कर देंगे टैक्स को, इनकम टैक्स को। जो प्लस में आंसर आएगा तो इसको बोलेंगे net cash from operating activity, minus में आएगा तो net cash used in operating activity. तो इस तरह से फिर आगे जो एक्टिविटी होंगी ये इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग, ये सेम वही हैं, इसलिए इनको अब करने की आपको आवश्यकता नहीं है। अब हमें ज़रूरत है कि नोट नंबर जो वन है यहाँ पे, ये हमारा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स कैसे बनता है, इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद हम आगे आपको बताएंगे। इसमें कहता है ये कि net profit of the current year, current year का जो प्रॉफिट है वो लेंगे, इसमें ऐड कर देंगे रिजर्व को, किसी भी टाइप का रिजर्व हो, और प्रॉफिट एंड लॉस का जो बैलेंस होगा, प्रपोज डिविडेंड प्रीवियस ईयर का वो ऐड करेंगे, और interim dividend during the year साल के दौरान का ऐड करेंगे, provision for tax made during the current year की ऐड करेंगे, और लेस कर देंगे रिफंड ऑफ टैक्स। तो ये सब करने के बाद जो निकलेगा उसको बोलेंगे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। बाकी जो नहीं बात आपको समझ आई है उसके लिए हम न्यूमेरिकल से आपको अच्छे से समझा देंगे। जैसे कि यहाँ पे एक क्वेश्चन हम लेके आपको इस परफॉर्मे का बेनिफिट दिलवाएंगे। कहता है classify the following into operating activity, investing activity and financing activity. Cash equivalents will preparing the cash flow from statement. तो यहाँ पे Cash flow statement की तीनों एक्टिविटी और कैश इक्विवेलेंट के बारे में बोला गया। बस हमें ये आइटम पढ़ के बताना है किसके अंतर्गत आता है। तो हमने परफॉर्मा लगभग देख लिया है, पढ़ लिया है, समझ लिया है, और आप अच्छी तरह लर्न कर लेंगे तो फिर आपको आसानी रहेगी इनको सेलेक्ट करने में। कैश सेल ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आता है। Cash receive from trade receivable means ये जो कैश है हमें रिसीव हो रहा है तो ये भी ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट है। बट कोई असेट्स हम परचेज कर रहे हैं, ये स्टॉक की बात हो रही थी इसलिए ऑपरेटिंग में आए, बट असेट्स खरीदेंगे या असेट्स बेचेंगे, बिल्डिंग, फर्नीचर, बिल्डिंग वगैरह, तो ये सारे के सारे सेकंड एक्टिविटी है जो हमारी इन्वेस्टिंग के अंतर्गत आएंगे, क्योंकि खरीदना और बेचना इन्वेस्टिंग के अंतर्गत आता है, कैश का लेन देन सारा ऑपरेटिंग के अंतर्गत आता है, और शेयरों को, डिबेंचरों को इशू करना या फिर लोन लेना देना वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी के अंतर्गत आता है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के अंदर बैंक हो गया, कैश का बैलेंस हो गया, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, इस तरह के आइटम इसके अंतर्गत आएंगे। बस यहाँ से पढ़ो और बता दो ये इसमें आएगा। जैसे कि sale of building second activity investing का, issue of share and debenture जो भी है वो हमारा फाइनेंसिंग एक्टिविटी का, बाय बैक इक्विटी शेयर खरीदे हैं ये भी तो खरीदे हैं तो ये भी आपकी कौन सी उसमें आ जाएगा भाई, छठा है ना पॉइंट ये, तो ये आपका आ जाएगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी शेयर के बारे में बात होगी। डिविडेंड पेड, पेड है तो पेड दो जगह जाता है ये, ठीक है ना। तो पर हमें ये समझना होगा कि किस तरह का ये आइटम है। डिविडेंड पेड एक एक्सपेंसेस की तरह होता है और डिविडेंड किस पर होता है, शेयरों पर, इसलिए थर्ड एक्टिविटी है जो हमारी फाइनेंसिंग उसमें जाएगा। इंटरेस्ट पेड ऑन डिबेंचर ये भी थर्ड एक्टिविटी में जाएगा, बट इसने ऑप्शन सा दे दिया, एक फाइनेंसिंग कंपनी एक नॉन फाइनेंस कंपनी। तो जब फाइनेंस कंपनी आ गई तो फिर तो जाएगा पहली एक्टिविटी में, नॉन फाइनेंस आ गया तो जाएगा सेकंड एक्टिविटी, थर्ड एक्टिविटी में। इसी बात का भी ध्यान रखेंगे। कैश परचेज है तो कहाँ जाएगा, फर्स्ट एक्टिविटी में। Cash pay to trade payable first activity में। Redemption of debenture third activity में। Prepayment of loan third activity में। ऑफिस एक्सपेंसेस, इस तरह से मतलब क्वेश्चन को ये समझ लो भाई कौन सी चीज़ किसमें जाती है, तो करने में आपको आसानी रहेगी। अब ये इलस्ट्रेशन हमें ये सिखाएगी कि जो कैश है वो इनफ्लो हो रहा है, आउटफ्लो हो रहा है, या फिर कैश एंड कैश, बस इसमें यही बताना भी इनफ्लो हो रहा है या आउटफ्लो हो रहा है, ठीक है, या फिर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। ये हमें यहाँ से पढ़ के पता लगाना। अगर हम इस चीज़ में इंटेलिजेंट हो गए तो Cash flow statement बनाना बड़ा ही आसान हो जाएगा। Purchase of inventory for cash, तो इसको पढ़ के आपको पता होना चाहिए कैश का इनफ्लो हुआ या आउटफ्लो हुआ। इन्वेंट्री परचेज किया है तो आपका स्टॉक तो बढ़ा है बट रियल में कैश घटा है, तो इसलिए कैश का क्या हो रहा है यहाँ पे आउटफ्लो हो रहा है। Purchase of goods on credit, उधार माल आप खरीद रहे हैं तो कैश तो देना ही नहीं पड़ा आपने, तो इसलिए कैश का कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। Sale of goods costing twelve thousand for twelve thousand for cash, माल को बेच दिया आपने दस हज़ार वाले को बारह में, तो आपका कैश कितना आया बारह हज़ार, तो इसलिए कैश इनफ्लो हुआ ट्वेल्व थाउजेंड। तो इस तरह से आपको पढ़ पढ़ करके क्वेश्चन में ये पता लगाना कैश इनफ्लो है कैश आउटफ्लो है। अगर ये आप नॉलेज हासिल कर पाएंगे तो फिर न्यूमेरिकल्स तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएंगे करना। यहाँ पर एक क्वेश्चन और लिया है मैंने, इसमें भी यही बोल रहा है वो inflow outflow no flow of cash, इसके बारे में हमें यहाँ से बताना इनको समझ के। तो इशू ऑफ डिबेंचर, जब आप डिबेंचर्स को इशू करते हैं तो बिजनेस में कैश इंक्रीज होता है, इसलिए यहाँ पे क्या हो रहा है ये इनफ्लो हो रहा है कैश का, ठीक है। और issue of debenture to the vendor for purchase of machine, भाई मशीन खरीद लिया आपने वेंडर से और डिबेंचर दे दिए उसको, तो आपके पास कैश थोड़ी ना आया, आपके पास तो बिल्डिंग मशीन आई है, तो इसलिए यहाँ कैश का कोई इनफ्लो आउटफ्लो नहीं हुआ। इसका मतलब ये नो कैश, मतलब कि इसको बोलेंगे नॉट अफेक्टेड, ठीक है ना, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा कैश के ऊपर। Purchase of own debenture ten thousand ninety eight percent, तो टेन थाउजेंड का नाइन्टी एट परसेंट निकालेंगे आप, कैलकुलेट कर लेना, तो ये जो आपका अमाउंट आएगा ये इस टेन थाउजेंड से कम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब आप परचेज करते हैं डिबेंचर्स तो पैसा देना पड़ेगा कंपनी को, और कंपनी जब पैसा देगी तो कैश का आउटफ्लो होगा यहाँ पे, ठीक है। और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, वो डिबेंचर्स की पेमेंट करेंगे तो कैश क्या हो रहा है, आउटफ्लो हो रहा है कैश का। Redemption of debenture by converting them into equity share, कहता है डिबेंचर्स की जो पेमेंट करनी है उसके बदले आप डिबेंचरों को शेयरों में बदलवा लो। जब डिबेंचरों को शेयरों में बदलवा लेंगे तो कैश तो देना नहीं पड़ा कंपनी को, इसलिए यहाँ पे भी कोई इफेक्ट कैश पर नहीं पड़ा है, तो नो इफेक्ट बोलेंगे। Interest paid to debenture holder, sorry debentures, तो डिबेंचरों का इंटरेस्ट पे किया है, इंटरेस्ट पे करेंगे तो ऐसे तो है नहीं इंटरेस्ट पे हो गया, पैसे देने पड़ते हैं, पैसे देंगे तो पैसा जाएगा, मतलब कैश आउटफ्लो होगा यहाँ पर। परचेज ऑफ पेटेंट, असेट्स को खरीदेंगे आप, पैसा जाएगा, आउटफ्लो हो रहा है कैश। डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर, तो डेप्रिसिएशन से ना कैश आता है ना कैश जाता है, ठीक है ना। तो बिल्डिंग की बस फर्नीचर की वैल्यू को घटा रहा है डेप्रिसिएशन, तो इसका मतलब ये बिजनेस पे कोई इफेक्ट, कैश पे कोई इफेक्ट नहीं डालेगा। ओल्ड फर्नीचर रिटर्न ऑफ, भाई जो पुराना फर्नीचर है वो रिटर्न ऑफ का मतलब उसकी वैल्यू डाउन हो गई, घट गई, तो घट जाने दो, तो रियल में कैश, रियल में कैश आया और गया तो नहीं ना, तो इसलिए no effect. Payment of outstanding rent for previous month, कि पेमेंट करनी है जो पिछले बारी का आपका रेंट रुका हुआ था प्रीवियस पिछले मंथ का, उसकी पेमेंट करेंगे, तो पेमेंट करेंगे तो करो पेमेंट, पैसा जाएगा जब पेमेंट करेंगे, किराया देंगे तो आउटफ्लो हो रहा है कैश, ठीक है। तो इस तरह से ये टॉपिक्स हैं जिसका आपको पता होना चाहिए कब इनफ्लो होता है कब आउटफ्लो होता है। बहुत ही बेनिफिशियल पॉइंट्स थे। अब हम जब मेथड के क्वेश्चन लेके आएंगे तो आपको बहुत ही आसानी रहेगी, इन वीडियो को देखने के बाद वो क्वेश्चन करने बहुत ही सरल और आसान हो जाएंगे, तो आप इनको अच्छे से करें। Thank you.